गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप काफ़ी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, इलेवेंथ क्लास NCERT physics को हम पढ़ रहे हैं और अभी तक हमारे चार लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि आपने अपनी कॉपी पर भी कर लिए हैं। तो आज आपके बीच फिफ्थ लेक्चर में हम उपस्थित हुए हैं और इस फिफ्थ लेक्चर में हम बहुत सारे फॉर्मूले पढ़ेंगे और उनके विमीय सूत्र कैसे निकालते हैं साथ साथ उसको भी सीखेंगे। जो आपका फोर्थ लेक्चर था उसमें आपको दस वीमा निकालनी सिखा दी थी और जिस तरीके से हमने उस लेक्चर में वीमा निकालनी समझी थी, ठीक इसी लेक्चर में हम ये वीमा निकालनी समझेंगे, ठीक है ना। तो जो हमने वे दस वीमा पढ़ी थी, एक बार दोबारा से पढ़ लेते हैं सभी को। और ये लगभग आप देख सकते होंगे यहाँ स्क्रीन पे, ये हमारे पास लगभग सिक्सटी वन वीमाएँ हैं, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले वाले फॉर्मूले पे चलो। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, क्षेत्रफल। देखो तीन कॉलम बने हुए हैं यहाँ पे। पहला कॉलम है भौतिक राशि, दूसरा कॉलम है सूत्र और तीसरा कॉलम है विमीय सूत्र। इसमें लिखा है पहले नंबर पे क्षेत्रफल, तो ये क्षेत्रफल क्या है, भौतिक राशि है। फिर दूसरे कॉलम में चलो, लंबाई गुणा चौड़ाई, ये क्षेत्रफल का क्या है, सूत्र है। और फिर लंबाई की जो वीमा होगी वो भी कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल होगी और चौड़ाई की वीमा भी कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल होगी। तो L multiply L equal to कितना होगा, एल स्क्वायर। समझ में आ रही है ना बात, ये तो आपको बताई थी। अब जैसे दूसरे नंबर पे लिखा है आयतन, और देखो एक काम करके चलना, आप अगर हिंदी मीडियम से हो तो हिंदी मीडियम वाले बच्चों को परेशानी आती है इंग्लिश के वर्ड्स को सीखने में। जैसे आप ट्वेल्थ पास कर लोगे तो आपको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है अगर आपने थोड़ा-थोड़ा इंग्लिश पे ध्यान नहीं दिया। तो जो ये ब्रैकेट में लिखे होते हैं ना, आप इनको भी ध्यान से समझना। जैसे कि मान लो क्षेत्रफल है तो आपको पता होना चाहिए कि क्षेत्रफल को इंग्लिश में एरिया बोलते हैं। जैसे मान लो दूसरी भौतिक राशि हमारी क्या है, आयतन, तो आयतन को इंग्लिश में बोलते हैं वॉल्यूम। तो आपको एकदम इंग्लिश में भी पता होना चाहिए, इससे काफ़ी बेनिफिट आपको आगे ज़रूर मिलेगा। इलेवन ट्वेल्थ में हो सकता है ना बेनिफिट मिले, लेकिन आपको ट्वेल्थ से बाद में इसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। तो आप इंग्लिश भी अपनी स्ट्रॉन्ग करते रहना साथ साथ में। तो आयतन का सूत्र क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। अब देखो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई गहराई मोटाई कुछ भी हो चाहे, आपको उसकी वीमा क्या लेनी है, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल। तो देखो एल कैपिटल ब्रैकेट के अंदर लंबाई की जगह पे लिख दिया, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल चौड़ाई की जगह पे लिख दिया, और कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल ऊंचाई की जगह लिख दिया। तो L multiply L multiply L is equal to कितना हुआ, एल क्यूब, ठीक है ना। अब देखो तीसरे नंबर पे क्या लिखा है, वेग। वेग को इंग्लिश में बोलते हैं वेलोसिटी अथवा चाल, चाल को बोलते हैं स्पीड। तो वेग बराबर तो होता है विस्थापन बटे समय, और जो हम बात करें चाल की तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। अब देखो विस्थापन या दूरी है तो कोई लंबाई, और लंबाई की वीमा होती है कैपिटल एल, अपोन में समय है ना, तो समय की वीमा होती है कैपिटल टी। अब देखो जो नीचे टी है ना, उसकी पावर कुछ भी तो नहीं है ना, और कुछ भी नहीं होने का मतलब है पावर एक है, तो नीचे पावर एक है प्लस की, इसको ऊपर भेज दो तो टी की पावर माइनस की एक चली जाएगी। इसका मतलब जो वेग या चाल का विमेय सूत्र होगा वो होगा एल टी की पावर माइनस वन। बात समझ में आ रही है? तो ये तीन भौतिक राशियाँ थी, फिर बीच में उनके क्या है, सूत्र है, और फिर उनके विमेय सूत्र है। तो चौथे नंबर पे देखते हैं क्या लिखा है हमारा। चौथे नंबर पे लिखा है त्वरण। त्वरण को इंग्लिश में बोलते हैं एक्सेलरेशन। अब देखो त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है, वेग परिवर्तन बटे समय। अब वेग परिवर्तन की विमा हमने अभी निकाली है, वेग कह सकते हो या वेग परिवर्तन कह सकते हो। तो वेग परिवर्तन की विमा क्या है, एल टी की पावर माइनस वन, अपॉन में समय है ना, समय की विमा क्या लिख दो, टी। तो टी की पावर वन नीचे प्लस की है, ऊपर भेजेंगे माइनस की वन जाएगी, लेकिन ऊपर पहले से माइनस की वन है तो यहाँ पे एल टी की पावर माइनस टू हो जाएगी। तो अगर कोई आपसे ये पूछता है कि त्वरण की विमा बताओ तो आपको क्या बतानी है, एल टी की पावर माइनस टू होगी। पाँचवें नंबर पे देखो क्या लिखा है, बल। अब देखो बल को इंग्लिश में बोलते हैं फोर्स। तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण। ये तो आपने फॉर्मूला सुना भी होगा, एफ बराबर एम ए। तो एम का मतलब द्रव्यमान और ए का मतलब त्वरण। अब देखो द्रव्यमान की विमा क्या होती है, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एम, और जो ये त्वरण है ना, त्वरण की विमा हमने अभी निकाली है, एल टी की पावर माइनस टू होती है। तो अब दोनों को एक जगह मिला के लिख देंगे तो एम एल टी की पावर माइनस टू हो जाएगी, ठीक है ना। सिक्स नंबर पे लिखा है हमारा कार्य। कार्य को इंग्लिश में बोलते हैं वर्क। तो कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन। तो बल की विमा हमने अभी फाइंड की है एम एल टी की पावर माइनस टू। तो एम एल टी की पावर माइनस टू किसकी विमा हुई, बल की। और विस्थापन भी तो कोई लंबाई है, तो इसकी विमा होगी एल। तो एल और एल मिलके एल की पावर टू हो जाएगी। तो ये क्या होगा, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। बात समझ में आ रही है। नंबर सेवन्थ देखो क्या लिखा है, शक्ति अथवा सामर्थ्य। इसको इंग्लिश में बोलते हैं पावर। तो शक्ति बराबर होता है कार्य बटे समय। अब देखो जो कार्य है उसको ऊपर रखा हुआ है और समय को नीचे, तो कार्य की विमा ऊपर रखेंगे और समय की विमा नीचे। तो कार्य की विमा हमने अभी निकाली है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू, अपॉन में क्या लिखेंगे टी। तो टी की पावर एक और ऊपर भेज देंगे तो माइनस की थ्री हो जाएगी। तो यानी कि क्या होगा इसका विमेय सूत्र, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री। अब देखो एट नंबर पे क्या लिखा है, संवेग। संवेग को इंग्लिश में बोलते हैं मोमेंटम। तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग, होता है ना P equal to M V. तो आप ध्यान रखना इनको एक एक को कि संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणा वेग, यानी कि P equal to M V. द्रव्यमान की विमा तो कैपिटल एम और वेग की विमा क्या होती है, एल टी की पावर माइनस वन। तो क्या होगा, एम एल टी की पावर माइनस वन। नौवें नंबर पे देखो क्या लिखा है, आवेग। आवेग को बोलते हैं इंग्लिश में इम्पल्स। तो इसका फॉर्मूला होता है औसत आवेगी बल मल्टीप्लाई समय, या बल गुणा समय भी कह सकते हैं आप।
तो बल की विमा क्या होती है? एम एल टी की पावर माइनस टू। समय की विमा हम क्या लिखेंगे? Capital T. तो ये इनको एक ही जगह मिला दो, एम एल टी की पावर होगी माइनस वन। क्यों? प्लस की वन है और माइनस की टू है, एक में से दो घटा लो, तो एक में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा? माइनस का एक बचेगा। तो एम एल टी की पावर माइनस वन इसका विमेय सूत्र हो जाएगा। अब देखो दसवें नंबर पे क्या लिखा है, दसवें नंबर पे लिखा है गतिज ऊर्जा। इसको इंग्लिश में बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी। तो इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन टू मल्टीप्लाई द्रव्यमान मल्टीप्लाई वेग का स्क्वायर। तो के इक्वल टू होता है one upon two M V square, ठीक है ना। के फॉर काइनेटिक एनर्जी मतलब गतिज ऊर्जा, और एम का मतलब होता है मास यानी कि द्रव्यमान, और वी का मतलब होता है वेलोसिटी यानी कि वेग। तो यहाँ पे आप देखो जो वन अपॉन टू है इसको हटा दो, कांस्टेंट की कोई विमा नहीं होती। द्रव्यमान की विमा होगी कैपिटल एम और वेग की विमा होगी एल टी की पावर माइनस वन, लेकिन वेग का स्क्वायर भी है तो यहाँ पे हमें स्क्वायर भी करना पड़ेगा। तो एम एल स्क्वायर हो जाएगा और टी की पावर माइनस टू हो जाएगी। पावर की पावर में मल्टीप्लाई होती है ना, आप देखो एल की पावर कुछ नहीं है मतलब वन है, तो वन की टू में मल्टीप्लाई कर लो यानी कि एल स्क्वायर होगा। और टी की पावर माइनस वन है, माइनस वन की पावर फिर टू भी करेंगे तो माइनस वन की टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू होगा। यानी कि जो हमारी गतिज ऊर्जा है उसका जो वी में सूत्र होगा वो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू होगा। नेक्स्ट इलेवेंथ नंबर पे देखो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा को हम इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो इसका फॉर्मूला होता है द्रव्यमान मल्टीप्लाई गुरुत्वीय त्वरण मल्टीप्लाई दूरी। जो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होती है वो एम जी एच के इक्वल होती है। तो द्रव्यमान की विमा क्या होगी? एम। गुरुत्वीय त्वरण हो चाहे त्वरण किसी भी तरह का हो, उसकी विमा क्या होगी? एल टी की पावर माइनस टू, जो कि हमने ऊपर पता कर ली है। और दूरी की विमा क्या होती है? Capital L. आप इनको सभी को एक जगह मिला के लिख दो। देखो एम तो सिंगल है, एल एल दो बार आया है तो एल की पावर होगी टू और टी की पावर माइनस टू को रख दो सेम, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। देखो आप ध्यान से, गतिज ऊर्जा की और स्थिति ऊर्जा की दोनों की सेम है ना, ठीक है। और इससे पहले हमने किसकी विमा निकाली थी? कार्य की विमा। तो आप देख सकते हो कार्य की विमा क्या थी, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। तो अभी तक तीन राशि आपके पास है, एक कार्य, एक गतिज ऊर्जा और एक स्थितिज ऊर्जा। ये तीनों ऐसी भौतिक राशि है कि इनका विमेय सूत्र एक ही है, ठीक है ना। अब देखो बारहवें नंबर पे क्या लिखा है, दाब। दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल। दाब को इंग्लिश में बोलते हैं प्रेशर। तो बल की विमा क्या थी? एम एल टी की पावर माइनस टू अपॉन में क्षेत्रफल की विमा क्या थी? L square. तो देखो ऊपर वाले एल से नीचे वाले एल स्क्वायर की एक पावर कैंसिल कर दो तो नीचे एक एल बचेगा, यानी कि नीचे एल की पावर प्लस की वन बचेगी। इसको ऊपर भेज दो तो एल की पावर कितनी होगी? माइनस वन। तो एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू। किसकी विमा होगी? किसका विमेय सूत्र होगा? दाब का विमेय सूत्र। अगर कोई आपसे ये पूछता है कि दाब का फॉर्मूला बताओ, तो दाब बराबर क्या होता है आपको ये बताना है। दाब बराबर क्या होता है? बल बटे क्षेत्रफल। और अगर आपसे कोई ये पूछता है कि दाब का विमीय सूत्र बताओ, तो विमीय सूत्र इस फॉर्मूले से ही निकलेगा। क्या निकलेगा? एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू। बात समझ में आ रही है? अब देखो तेरहवें नंबर पे क्या लिखा है, घनत्व। घनत्व को इंग्लिश में बोलते हैं डेंसिटी। तो डेंसिटी इक्वल टू होता है मास अपॉन वॉल्यूम, यानी कि घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। अब द्रव्यमान की विमा कैपिटल एम और आयतन की विमा होती है एल की पावर थ्री। इस एल की पावर थ्री को ऊपर भेज दो तो एम एल की पावर माइनस थ्री हो जाएगी। बात समझ पा रहे हो? अब देखो फोर्टीन नंबर पे लिखा है बल आघूर्ण। बल आघूर्ण को इंग्लिश में बोलते हैं हम टॉर्क। तो बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुणा लंबवत दूरी। अब देखो बल की विमा तो हमें पहले ही पता है, एम एल टी की पावर माइनस टू, और लंबवत दूरी हो चाहे किसी भी तरह की दूरी हो उसको हम कैपिटल एल ही लिखेंगे। तो देखो एल की एल में मल्टीप्लाई हो जाएगी तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू हो जाएगा। बात समझ पा रहे हो? तो बल गुणा दूरी, देखो ये कार्य का ही काम करेगा। और यहाँ पे हमें चौथी भौतिक राशि ऐसी मिली है जिसकी विमा सेम है। पहले हमने किसकी विमा निकाली थी? कार्य की, ठीक है ना। आप देख सकते हो छठे नंबर पे कार्य है ना, तो कार्य की विमा है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। फिर हमने गतिज ऊर्जा दसवें नंबर पे है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। फिर ग्यारहवें नंबर पे गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। और फिर हमने बल आघूर्ण की विमा निकाली है जो कि फोर्टीन्थ नंबर पे है, इसकी विमा क्या है? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। तो चार भौतिक राशियाँ ऐसी हो गई है अभी तक जिनके विमीय सूत्र सेम है। बात समझ पा रहे हो? अब देखो फिफ्टीन नंबर पे लिखा है आवर्ती। आवर्ती को इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। तो आवर्ती बराबर होता है एक बटा आवर्तकाल। आवर्तकाल आपको ध्यान रखना है, काल का मतलब क्या होता है? टाइम, काल का मतलब समय। तो वन अपॉन टी लिखेंगे। अब टी की पावर वन है ना नीचे प्लस की, इसको ऊपर भेज दो तो टी की पावर कितनी होगी? माइनस वन। अगर कोई आपसे पूछता है कि आवर्ती की विमा क्या होती है तो टी की पावर माइनस वन होती है। सिक्सटी नंबर पे क्या लिखा है? कोण। कोण को इंग्लिश में बोलते हैं एंगल। और यहाँ पे देखो जो कोण होता है ना वो कई तरह से हम माप सकते हैं। जैसे कि कोण को हम डिग्री में माप सकते हैं या हम रेडियन में माप सकते हैं या मिनट या सेकंड में माप सकते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है रेडियन की। अगर कोण रेडियन में हो तो कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। अब चाप क्या है? चाप भी तो कोई दूरी है ना, तो दूरी की विमा एल। त्रिज्या क्या है? त्रिज्या भी कोई लंबाई है या दूरी है, इसकी विमा भी एल होगी। तो एल से एल कैंसिल हो जाएगा, मतलब एल की पावर कुछ भी नहीं बचेगी, यानी कि हम ऐसा कह सकते हैं एल की पावर जीरो बचेगी।
और एल की पावर ज़ीरो का मतलब है कि इसमें कुछ भी नहीं है, मतलब ये एक विमाहीन राशि है। अगर कोई आपसे ये पूछता है कि कोण की विमा बता दो, तो आपको क्या कहना है? कोण एक विमाहीन राशि है, इसकी विमा नहीं निकाल सकते, मतलब एल से एल कैंसिल होने के बाद हमें पता चला है। देखो सेवनटीन्थ नंबर पे क्या लिखा है, कोणीय वेग। कोणीय वेग को इंग्लिश में बोलते हैं एंगुलर वेलोसिटी। तो एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है एंगल अपॉन टाइम, यानी कि कोण बटे समय। अब देखो कोण की विमा क्या है, एल की पावर ज़ीरो, और समय की विमा क्या है, टी। तो इस टी को ऊपर भेज दो, एल तो वहाँ है ही नहीं, तो टी की पावर कितनी होगी, माइनस वन। अब देखो एटीन्थ नंबर पे क्या लिखा है, कोणीय त्वरण। देखो पहले वेग और त्वरण हमने पढ़ लिया है, अब बात चल रही है कोणीय की। कोणीय वेग हमने पढ़ा अभी, अब अट्ठारहवें नंबर पर कोणीय त्वरण। तो कोणीय वेग बटे समय होगा। अब देखो कोणीय वेग की विमा क्या निकली है, टी की पावर माइनस वन, अपॉन में समय की विमा लिखेंगे हम कैपिटल टी। टी को भी ऊपर भेज दो तो टी की पावर माइनस वन तो पहले से थी और माइनस वन और चली जाएगी, इसका मतलब टी की पावर माइनस टू हो जाएगी। बात समझ पा रहे हो? अब देखो नाइनटीन्थ नंबर पे क्या लिखा है, जड़त्व आघूर्ण। इसको इंग्लिश में बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसका फॉर्मूला होता है द्रव्यमान मल्टीप्लाई दूरी का स्क्वायर। ये आगे पढ़ोगे आप सभी चीज़ें। तो द्रव्यमान मल्टीप्लाई दूरी का स्क्वायर। द्रव्यमान की विमा क्या होती है, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एम, और दूरी का स्क्वायर मतलब एल स्क्वायर। दोनों को एक जगह मिला दोगे तो क्या होगा, एम एल स्क्वायर। अब देखो ट्वेंटी नंबर पे क्या लिखा है, कोणीय संवेग। कोणीय संवेग को इंग्लिश में बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम। अब इसका फॉर्मूला होता है जड़त्व आघूर्ण मल्टीप्लाई कोणीय वेग। अब जड़त्व आघूर्ण की विमा हमने अभी निकाली है, एम एल स्क्वायर होती है। और कोणीय वेग, देखो वेग की विमा तो होती है एल टी की पावर माइनस वन, और कोणीय वेग की विमा क्या होती है, टी की पावर माइनस वन। तो एम एल स्क्वायर के साथ टी की पावर माइनस वन मिला के लिख दो, तो ये क्या होगा total M L square T की पावर माइनस वन। ये बीस फॉर्मूले हमारे हो चुके हैं अभी तक। देखो इक्कीसवें नंबर पर लिखा है घूर्णन त्रिज्या, इसको बोलते हैं हम रेडियस ऑफ ग्रेविटेशन। अब ये एक त्रिज्या ही तो है। त्रिज्या क्या होती है अपने आप में, एक लंबाई होती है, एक दूरी होती है, और दूरी की विमा क्या होती है, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल, ठीक है ना। इसमें तो कोई समझने वाली बात ही नहीं थी। अब देखो बाईसवें नंबर पे लिखा है गुरुत्वाकर्षण नियतांक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो इसका फॉर्मूला होता है बल गुणा दूरी का स्क्वायर बटे द्रव्यमान का स्क्वायर। अब देखो ये इंपॉर्टेंट भी है, आपको पता होनी चाहिए कि गुरुत्वाकर्षण नियतांक की विमा क्या होती है। अब फॉर्मूले से आपको पता चल जाएगी। बल, बल की विमा रखो एम एल टी की पावर माइनस टू, फिर दूरी, दूरी की विमा होती है एल, और यहाँ पे है दूरी का स्क्वायर, तो आप भी एल का स्क्वायर कर दो, बटे में द्रव्यमान का स्क्वायर है ना, तो द्रव्यमान की जहाँ पे क्या लिखते हो, कैपिटल एम, तो यहाँ पे स्क्वायर है तो आप भी एम स्क्वायर कर दो। तो देखो एम से एम की एक पावर कैंसिल कर दो, तो नीचे पावर वन बचेगी एम की, लेकिन इसको ऊपर भेज दो तो एम की पावर होगी माइनस वन, और देखो एल की पावर एक और दो टोटल कितनी हो जाएगी? तीन। तो एल की पावर हो जाएगी थ्री और टी की पावर माइनस टू रहेगी सेम। तो एम की पावर माइनस वन, एल की पावर थ्री और टी की पावर माइनस टू किसकी विमा होगी? गुरुत्वाकर्षण नियतांक की। अब देखो तेईसवें नंबर पे लिखा है गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड। तो इसका फॉर्मूला होता है गुरुत्वाकर्षण बल बटे द्रव्यमान। गुरुत्वाकर्षण बल बटे द्रव्यमान है ना, गुरुत्वाकर्षण बल हो चाहे कोई भी बल हो, बल की विमा क्या होती है? एम एल टी की पावर माइनस टू और बटे में द्रव्यमान की विमा क्या होगी? एम होगी। आप एम से एम कैंसिल कर सकते हो तो क्या बचेगा? एल टी की पावर माइनस टू। तो ये आपकी गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता होगी। अब देखो चौबीसवें नंबर पे लिखा है गुरुत्वीय विभव। तो गुरुत्वीय विभव जो होता है वो होता है कार्य बटे द्रव्यमान। तो कार्य की विमा क्या थी? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और द्रव्यमान की है एम। तो आप क्या फॉर्मूला निकाल सकते हो यहाँ से? एम से एम कैंसिल करो पहले तो, तो क्या बचेगा? एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। तो एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू किसकी विमा होगी? गुरुत्वीय विभव की। देखो पच्चीसवें नंबर पे लिखा है प्रतिबल। प्रतिबल को इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेस। तो प्रतिबल बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल। तो बल की विमा क्या होती है? एम एल टी की पावर माइनस टू और बटे में जो क्षेत्रफल है इसकी विमा क्या होगी? एल स्क्वायर। तो जो ऊपर एल लिखा हुआ है इसकी एक पावर से नीचे की दो पावर वाले को कैंसिल कर लो तो नीचे एक पावर बचेगी और उस एक पावर को भी ऊपर ले जाना तो एल की पावर माइनस वन ले जा सकते हैं हम ऊपर। तो क्या होगा फाइनली फॉर्मूला? एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू होगा। आ रही है बात समझ में? अब देखो ट्वेंटी सिक्स नंबर पे लिखा है विकृति। विकृति को इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेन। और विकृति का जो फॉर्मूला होता है वो होता है लंबाई में वृद्धि बटे प्रारंभिक लंबाई। तो लंबाई में वृद्धि कर दोगे वो रहेगी तो लंबाई ही, तो लंबाई की विमा एल और प्रारंभिक लंबाई शुरुआत में भी लंबाई थी, तो लंबाई की विमा एल ही होगी। तो ऊपर भी एल लिख देना और नीचे भी एल लिख देना। एल से एल कैंसिल होने के बाद एल की पावर ज़ीरो बचेगा और एल की पावर ज़ीरो का मतलब ये एक विमाहीन राशि है, इसकी कोई भी विमा नहीं होती। अब देखो ट्वेंटी सेवन नंबर पे क्या है? प्रत्यास्थता गुणांक। इसको इंग्लिश में बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। अब देखो इसका फॉर्मूला है प्रतिबल बटे विकृति। प्रतिबल की विमा हमने अभी निकाली है, क्या होती है? एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू और विकृति की विमा कुछ नहीं होती, मतलब एल की पावर ज़ीरो। तो आप क्या करोगे, एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू को सेम रख दो, बटे में एल की पावर ज़ीरो है, मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। अब देखो अट्ठाईसवें नंबर पे क्या लिखा है, पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव को इंग्लिश में बोलते हैं सरफेस टेंशन। तो इसका फॉर्मूला होता है बल बटे लंबाई। अब देखो बहुत आसान है, बल की विमा ऊपर रख दो एम एल टी की पावर माइनस टू और लंबाई की विमा कैपिटल एल रख दो, तो एल से एल कैंसिल होने के बाद क्या बचेगा, एम टी की पावर माइनस टू। तो इस तरीके से आप पृष्ठ तनाव की विमा फाइंड कर सकते हो। अब देखो उनतीसवें नंबर पे लिखा है वेग प्रवणता, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वेलोसिटी ग्रेडियंट। अब देखो इसका फॉर्मूला क्या है, वेग परिवर्तन बटे दूरी परिवर्तन। अब देखो वेग परिवर्तन का मतलब वेग की विमा क्या थी, एल टी की पावर माइनस वन, और दूरी परिवर्तन मतलब दूरी की विमा क्या थी, एल। एल से एल कैंसिल कर दो तो टी की पावर क्या बचेगा, माइनस वन। अब तीसवें नंबर पे देखो क्या लिखा है, तीसवें नंबर पे लिखा है श्यानता गुणांक। इस श्यानता गुणांक के ऊपर आपका एक न्यूमेरिकल भी आएगा, तो थोड़ा ध्यान से समझना इसको। श्यानता गुणांक को इंग्लिश में बोलते हैं हम कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। अब इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला होता है बल बटे क्षेत्रफल गुणा वेग प्रवणता। अब जो बल है, बल की विमा लिखो ऊपर एम एल टी की पावर माइनस टू, क्षेत्रफल की विमा लिखो नीचे एल स्क्वायर, और वेग प्रवणता की विमा तो अभी फाइंड की है हमने टी की पावर माइनस वन। देखो एल जो ऊपर है ना, उससे एल की पावर जो टू नीचे है, इसकी एक पावर कम कर दो तो नीचे एल की पावर वन बचेगी, ऊपर भेज के माइनस वन कर लेंगे, एम तो ऊपर ही है। अब देखो टी की पावर माइनस वन है ना नीचे, इस माइनस वन को ऊपर भेज दो तो माइनस की टू और प्लस की वन, तो माइनस की वन बचेगी। मतलब फाइनली क्या फॉर्मूला मिलेगा हमें, एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस वन। बात समझ पा रहे हो। अब देखो इकतीसवें नंबर पे लिखा है स्प्रिंग का बल नियतांक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं फोर्स कांस्टेंट ऑफ स्प्रिंग। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, आरोपित बल बटे लंबाई में वृद्धि। तो बल मतलब एम एल टी की पावर माइनस टू और लंबाई में वृद्धि है तो वो फिर भी लंबाई ही, तो बटे में हम क्या करेंगे एल, एल से एल कैंसिल कर दो तो एम टी की पावर माइनस टू बचेगा। बात समझ पा रहे हो। थर्टी टू नंबर पे लिखा है विशिष्ट ऊष्मा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं हम स्पेसिफिक हीट। अब देखो इसका फॉर्मूला क्या होगा, ऊष्मीय ऊर्जा बटे द्रव्यमान गुणा ताप वृद्धि। ये है तो ऊर्जा ही ना, तो ऊर्जा की विमा क्या होती है, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू बटे में द्रव्यमान की विमा कैपिटल एम और ताप वृद्धि की विमा होती है कैपिटल के। आपको बताया था जो ताप होता है उसको कैपिटल के से प्रदर्शित करते हैं हम, मतलब ताप की विमा कैपिटल के होती है। अब एम से एम कैंसिल कर दो तो एल स्क्वायर बचेगा, टी की पावर माइनस टू बचेगा और बटे में के था ना, तो के की पावर वन थी प्लस की नीचे, तो इसको ऊपर भेज दो तो के की पावर कितनी होगी, माइनस वन। बात समझ पा रहे हो। अब देखो थर्टी फोर्थ नंबर पे क्या लिखा है, गुप्त ऊष्मा, इसको बोलते हैं हम लेटेंट हीट। तो इसका फॉर्मूला होता है अवस्था परिवर्तन में प्रयुक्त ऊष्मा बटे द्रव्यमान। तो ऊष्मा बटे द्रव्यमान आप ध्यान रख लेना। अब ऊष्मा की विमा या ऊर्जा की विमा या कार्य की विमा, इन सब की विमा सेम होती है। अपॉन में द्रव्यमान है तो एम लिख दो, तो आप एम से एम कैंसिल करने के बाद क्या निकाल सकते हो, एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू, ठीक है ना। अब पैंतीसवें नंबर पे देखो क्या लिखा है, रेखीय प्रसार गुणांक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन। इसका फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई गुणा ताप परिवर्तन। अब लंबाई में परिवर्तन कर लो, कुछ ही कर लो आप, लंबाई ही रहेगी, तो एल बटे प्रारंभिक लंबाई ये भी एल और ताप परिवर्तन को हम के लिख सकते हैं। एल से एल कैंसिल कर दो, के की पावर नीचे वन है, इसको ऊपर भेज दो तो क्या होगी, के की पावर माइनस वन। बात समझ गए, यानी कि रेखीय प्रसार गुणांक की विमा होती है के की पावर माइनस वन अब थर्टी सिक्स नंबर पे लिखा है ऊष्मा चालकता गुणांक, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी। अब कैसे इसको प्रदर्शित करते हैं, इसका फॉर्मूला होता है capital K equal to Q multiply L upon A into delta theta into T. अब देखो क्यू तो क्या है, ऊष्मा है, तो ऊष्मा की विमा क्या होती है, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। एल की विमा होती है कैपिटल एल, और ए क्या है, क्षेत्रफल है ना, तो क्षेत्रफल की विमा होती है एल स्क्वायर। और जो डेल्टा थीटा है ये होता है ताप परिवर्तन, इसको लिखते हैं हम के मतलब केल्विन, और टी का मतलब है टाइम, इसकी विमा होती है कैपिटल ब्रैकेट के अंदर कैपिटल टी। तो आप इसको सोल्व कर सकते हो, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल करोगे तो ऊपर एक एल बचेगा, तो एम एल तो ये बच गया। अब टी की पावर वन नीचे है, इसको ऊपर भेज दोगे तो माइनस की वन और जाएगी, माइनस की टू वहाँ पहले से ही है, तो टी की पावर कितनी होगी माइनस थ्री, और के भी तो है ना नीचे जिसकी पावर वन है, तो इसको भी आप ऊपर भेज दो तो के की पावर कितनी होगी माइनस वन। यानी कि फाइनली क्या फॉर्मूला मिलेगा हमें, एम एल टी की पावर माइनस थ्री के की पावर माइनस वन, ठीक है ना। अब देखो सैंतीसवें नंबर पे लिखा है बोल्ट्जमान नियतांक, इसको इंग्लिश में बोल्ट्जमैन कांस्टेंट बोलते हैं, राइट। तो इसका फॉर्मूला होता है E equal to three upon two K T, या के इक्वल टू हम टू ई अपॉन क्या बोल सकते हैं, थ्री टी बोल सकते हैं। अब देखो टू और थ्री को तो छोड़ दो, ठीक है ना, टू और थ्री क्या है, कांस्टेंट है। ई का मतलब क्या होगा, एनर्जी, और टी का मतलब क्या है, टेम्परेचर यानी कि तापमान। तो इसकी विमा क्या होती है, केल्विन मतलब कैपिटल के। आप इसको सोल्व कर सकते हो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू के की पावर माइनस वन। यहाँ से कुछ भी कैंसिल नहीं हुआ, इसका मतलब इसका जो विमीय सूत्र है वो क्या होगा, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और के की पावर माइनस वन। अब अड़तीसवें नंबर पे लिखा है गैस नियतांक। तो गैस नियतांक का जो फॉर्मूला होता है वो दाब गुणा आयतन बटे ताप होता है। दाब की विमा क्या होगी, एम एल की पावर माइनस वन टी की पावर माइनस टू। अब मल्टीप्लाई आयतन की विमा क्या होगी, एल की पावर थ्री, ताप तो क्या होता है केल्विन। अब जो कैंसिल होता है आप उसको कैंसिल कर दो, जैसे कि एल की पावर थ्री है और माइनस की वन है तो एल की पावर कितनी बचेगी टू, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और के की पावर माइनस वन ऊपर हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखो उनतालीसवें नंबर पे लिखा है प्लांक नियतांक, इंग्लिश में बोलते हैं इसको प्लैंक्स कांस्टेंट, और इसका फॉर्मूला होता है ऊर्जा बटे आवृत्ति। ऊर्जा की तो विमा हम बार बार यूज़ कर रहे हैं, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू, और आवृत्ति की विमा हमने पहले निकाल ली है, टी की पावर माइनस वन होता है, तो आप इसको ऊपर भेज दो तो माइनस की टू और प्लस की वन, माइनस की वन बचेगी, तो फॉर्मूला होगा एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस वन। बात समझ गए। अब देखो चालीसवें नंबर पे लिखा है अपवर्तनांक। अपवर्तनांक को हम एन से भी प्रदर्शित करते हैं या यहाँ पे लिखा हुआ है म्यू, तो म्यू से भी प्रदर्शित करते हैं, और इंग्लिश में बोलते हैं इसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला होता है निर्वात में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल।
तो देखो चाल से चाल कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या बचेगा, ये एक विमाहीन राशि है, ठीक है ना। चाल की विमा क्या होती है, एल टी की पावर माइनस वन। अब देखो बयालीसवें नंबर पे लिखा है त्रिकोणमितीय अनुपात, जिनको हम इंग्लिश में बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। आपने टेंथ क्लास में अच्छे से पढ़े होंगे, त्रिकोणमितीय अनुपात छः होते हैं, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कोसेक थीटा। और जो बच्चे होम साइंस के हैं, जिनके पास नाइन्थ टेंथ में होम साइंस था, वो उनको याद कर लेना थोड़ा, ट्रिग्नोमेट्री आपकी फिजिक्स में कई जगह यूज़ होगी। जो कोई भी त्रिकोणमितीय अनुपात है वो दो भुजाओं का अनुपात है। जैसे अगर हम बात करते हैं साइन थीटा की, तो साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण। तो लंब क्या है, लंब भी एक भुजा है और कर्ण क्या है, कर्ण भी एक भुजा है। तो भुजा बटे भुजा यानी कि लंबाई बटे लंबाई करेंगे तो ये एक विमाहीन राशि रह जाएगी। मतलब त्रिकोणमितीय अनुपात की कोई भी विमा नहीं होती, यह एक विमाहीन राशि होती है। अब देखो 43 नंबर पे लिखा है तरंग की तीव्रता, इसको इंग्लिश में बोलते हैं हम वेव इंटेंसिटी। तो इसका फॉर्मूला होता है ऊर्जा बटे क्षेत्रफल मल्टीप्लाई समय। ऊर्जा की विमा तो हमने कई बार लिखी है, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। क्षेत्रफल की विमा क्या होती है, बटे में लिखेंगे हम एल स्क्वायर, और समय की विमा टी होती है। अब देखो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल कर दो और टी की पावर वन को ऊपर भेज दो, माइनस की वन हो जाएगी, माइनस वन और माइनस टू माइनस थ्री और एम रहेगा सेम, मतलब एम टी की पावर माइनस थ्री हो जाएगी। अब देखो फोर्टी फोर नंबर पे लिखा है वीन नियतांक, वीन्स कांस्टेंट बोलते हैं इसको, बी से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसका फॉर्मूला होता है लैम्डा एम मल्टीप्लाई टी। तो लैम्डा एम तो है तरंग दैर्ध्य और जो टी है ये है हमारा ताप। तो लैम्डा एम मतलब मैक्सिमम वेवलेंथ है ये, यानी कि अधिकतम तरंग दैर्ध्य। तो अधिकतम तरंग दैर्ध्य की जो विमा होती है वो होती है एल, और जो ताप है इसकी विमा क्या होती है के। तो यानी कि टोटल मिला के क्या हो जाएगा एल के। अब देखो पैंतालीसवें नंबर पे लिखा है स्टीफन नियतांक, और जो ब्रैकेट में सिंबल है ना इसको बोलते हैं हम sigma, Stefan's constant. Sigma equal to होता है कैपिटल ई अपॉन टी की पावर फोर। और देखो यहाँ पे एक बात ध्यान से समझो, जो एक कैपिटल ई है ना ये एनर्जी तो है, लेकिन कौन सी, ध्यान से पढ़ो, यहाँ पे नीचे एक लाइन लिखी है जहाँ कैपिटल ई प्रति सेकंड प्रति एकांक क्षेत्रफल से उत्सर्जित विकिरण ऊर्जा है, मतलब बटे में हमें समय और क्षेत्रफल दोनों रखने हैं। तो देखो ऊर्जा का विमय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू। अब बटे में टाइम है तो टाइम की विमा टी क्योंकि एकांक समय है, एकांक क्षेत्रफल है तो बटे में एल स्क्वायर भी रखेंगे। और रही बात तापमान की, तो तापमान की विमा क्या होती है कैपिटल के, इसकी पावर फोर है तो इसकी पावर भी आप फोर कर देना। एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो एम टी की पावर कितनी होगी, ऊपर माइनस की दो है, नीचे एक है प्लस की, तो इसको ऊपर भेज दोगे तो माइनस की दो और माइनस की एक माइनस की तीन हो जाएगी। तो एम एल की पावर माइनस थ्री और के की पावर फोर है ना पॉजिटिव नीचे, इसको ऊपर भेज दो तो के की पावर क्या होगी माइनस की फोर, तो एम टी की पावर माइनस थ्री के की पावर माइनस फोर, ठीक है। अब छियालीसवें नंबर पे आ जाओ। छियालीसवें नंबर पे लिखा है वैद्युत आवेश, ये अधिकतर आपके ट्वेल्थ क्लास में यूज होंगे, ठीक है। फोर्टी फाइव तक आपके इलेवंथ क्लास का है और उससे आगे लगभग लगभग सभी फॉर्मूले आपके ट्वेल्थ क्लास में यूज होंगे। अब देखो फोर्टी सिक्स नंबर पे है वैद्युत आवेश। वैद्युत आवेश को हम स्मॉल क्यू से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिक चार्ज। अब जो आवेश होता है वो होता है वैद्युत धारा गुणा समय, यानी कि क्यू बराबर I T. तो वैद्युत धारा की विमा होती है कैपिटल ए। कैपिटल ए क्यों लिखते हैं? क्योंकि वैद्युत धारा का जो मात्रक होता है वो होता है एम्पियर। तो ए मल्टीप्लाई समय का मात्रक टी, तो आप टी ए लिख सकते हो इसको। सैंतालीसवें नंबर पे है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, कैपिटल ई से इसको हम प्रदर्शित करते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है स्थिर वैद्युत बल बटे आवेश। तो बल की विमा क्या होती है? एम एल टी की पावर माइनस टू, और आवेश की विमा हमने अभी फाइंड की है टी ए। तो आप एक काम करो, टी ए तो इसमें नहीं है तो कैंसिल भी नहीं होगा, ऊपर भेज देना। तो टी की पावर माइनस टू तो पहले से ही है, माइनस की एक और चली जाएगी तो टी की पावर माइनस थ्री। तो फॉर्मूला हमें क्या मिलेगा? एम एल टी की पावर माइनस थ्री और ए को भी ऊपर भेज देंगे तो ए की पावर माइनस वन मिलेगा। बात समझ पा रहे हो? अड़तालीसवें नंबर पे लिखा है वैद्युत विभव, इसको कैपिटल वी से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। इसका फॉर्मूला होता है कार्य बटे आवेश। अब कार्य की विमा क्या होती है? वही जो ऊर्जा की विमा होती है, मतलब एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और बटे में आवेश की विमा टी ए। अब देखो टी को ऊपर भेजेंगे माइनस का थ्री हो जाएगा, तो फाइनली हमें क्या फॉर्मूला मिलेगा? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन। उनचासवें नंबर पे लिखा है वैद्युत धारिता, इसको हम कैपिटल सी से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिक कैपेसिटेंस। तो सी इक्वल टू होता है क्यू अपॉन वी, मतलब वैद्युत आवेश बटे वैद्युत विभव। अब वैद्युत आवेश की विमा आपको बताई है टी ए, और वैद्युत विभव की विमा क्या होती है? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन, जो कि हमने अभी फाइंड की है। तो आप एक काम करो, ए की पावर माइनस वन है ना, ऊपर जाके प्लस की वन हो जाएगी, मतलब ए की पावर टू, और टी की पावर वन है ना ऊपर पॉजिटिव, और माइनस थ्री और भेज देंगे तो माइनस थ्री जुड़ जाएगी जाके, तो टी की पावर कितनी होगी फोर, और एम की पावर माइनस वन हो जाएगी, एल की पावर माइनस टू। तो यानी कि क्या मिलेगा टोटल फॉर्मूला, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर प्लस की फोर और ए की पावर प्लस की टू मिलेगी, ठीक है ना। तो वैद्युत धारिता की विमा ये है। पचासवें नंबर पे लिखा है चुंबकीय प्रेरण। चुंबकीय प्रेरण को हम कैपिटल बी से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं हम इसको मैग्नेटिक इंडक्शन। तो इसका फॉर्मूला होता है B equal to F upon Q V sine theta. ये फॉर्मूला कहाँ से आया? क्योंकि जो एफ है ना, एफ इक्वल टू होता है Q V B sine theta या B Q V sine theta भी बोल सकते हो आप। ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है। और देखो एफ क्या है? बल। बल की विमा क्या होगी? एम एल टी की पावर माइनस टू, इसको तो रख दो ऊपर। बटे में क्या है? Q V sine theta. Q मतलब आवेश, आवेश की विमा रखो ए टी और वी की विमा रखो एल टी की पावर माइनस वन। और साइन थीटा क्या है? साइन थीटा है एक त्रिकोणमितीय अनुपात, इसकी कोई भी विमा नहीं होती, तो इसकी कोई भी विमा मत लिखो, ठीक है ना। देखो नीचे टी की पावर प्लस वन भी है और माइनस वन भी है, तो टी की पावर माइनस वन से टी की पावर प्लस वन कैंसिल हो गया, तो नीचे से तो टी कैंसिल हो गया। अब देखो ऊपर एम टी की पावर माइनस टू, एल से एल भी कैंसिल हो गया, ऊपर भी एल है और नीचे भी एल है, और ए को भी ऊपर भेज दो तो ए की पावर माइनस वन, यानी कि टोटल फॉर्मूला हमें क्या मिलेगा? एम टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस वन, ठीक है ना। ये आपके पचास फॉर्मूले हो गए। इक्यावनवें फॉर्मूले को समझो, क्या लिखा है फिफ्टी वन नंबर पे? चुंबकीय फ्लक्स। चुंबकीय फ्लक्स को प्रदर्शित करते हैं हम फाई से और इंग्लिश में बोलते हैं इसको मैग्नेटिक फ्लक्स। तो इसका फॉर्मूला होता है phi equal to B A cos theta. तो कोस थीटा तो हटा ही दो, ठीक है ना, क्योंकि त्रिकोणमितीय अनुपात है, इसकी विमा हम नहीं निकाल सकते। अब देखो बी क्या है, बी की विमा हमने अभी निकाली है एम टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस वन, और ए क्या है, ए तो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल की विमा होती है एल स्क्वायर। तो आप इसको मिला के लिख देना एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस वन, ठीक है ना। बावनवें नंबर पे देखो, फिफ्टी टू नंबर पे लिखा है वैद्युत प्रतिरोध, कैपिटल आर से इसको हम प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं हम इसको इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस। तो आर इक्वल टू क्या होता है, वी अपॉन आई. आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा ओम का नियम। तो वी क्या होता है, विभवांतर, और विभवांतर की वी हमने निकाली थी एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन निकाली थी ना। देखो आप देख सकते हो ये थी हमारी फोर्टी एट नंबर पे एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन। तो यहाँ पे हम रख देंगे वी अपॉन आई है ना, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन अपॉन में आई है ना, आई मतलब क्या, विद्युत धारा, और विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर मतलब कैपिटल ए। तो इस कैपिटल ए को ऊपर भेज देंगे तो माइनस की वन और चली जाएगी और माइनस की वन पहले से ही है, तो ए की पावर क्या हो जाएगी माइनस टू। तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस टू, ये टोटल इसका विमीय सूत्र होगा। अब देखो फिफ्टी थ्री नंबर पे लिखा है विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, ठीक है ना, एक ही बात है, या तो आप विशिष्ट प्रतिरोध कहो या प्रतिरोधकता कहो। इसको हम रो से प्रदर्शित करते हैं। जो आपको साइन दिखाई दे रहा है ना, ये ये साइन है रो का।
तो इंग्लिश में बोलते हैं इसको स्पेसिफिक रेसिस्टेंस या इसको रेसिस्टिविटी भी बोलते हैं। और इसका फॉर्मूला होता है rho equal to R A upon L. R क्या है? प्रतिरोध। प्रतिरोध की वीमा लिखो सबसे पहले, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस टू। मल्टीप्लाई में ए है ना, ए का मतलब होता है क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल की वीमा होगी एल स्क्वायर, बटे में लंबाई है एल, तो एल से तो एल कैंसिल कर देंगे, ठीक है ना। तो फॉर्मूला हम लिख सकते हैं एम एल की पावर थ्री टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस टू। बात समझ गए। फिफ्टी फोर नंबर पे देखो विशिष्ट चालकता, इसको हम सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में लिखते हैं स्पेसिफिक कंडक्टिविटी। और इसका फॉर्मूला क्या होता है? विशिष्ट चालकता सिग्मा बराबर एक बटा विशिष्ट प्रतिरोध यानी कि रो। अब देखो विशिष्ट प्रतिरोध की वीमा हमने अभी निकाली है एम एल क्यूब टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस टू, इसको बटे में रख दो एक के, तो ऊपर भेजोगे एम की पावर माइनस वन हो जाएगी, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर माइनस थ्री है ना तो प्लस की थ्री हो जाएगी, ए की पावर माइनस टू है तो प्लस की ए की पावर टू हो जाएगी। अब 55 नंबर पे लिखा है वैद्युत फ्लक्स। वैद्युत फ्लक्स को हम प्रदर्शित करते हैं फाई ई से, इंग्लिश में बोलते हैं इसको इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो इसका फॉर्मूला होता है E D S cos theta. तो एस क्या है हमारा क्षेत्रफल होता है और ई क्या होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमने अभी निकाली थी एम एल टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन। कौन से नंबर पे निकाली थी हमने वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता? आप फोर्टी सेवन नंबर पे देख सकते हैं एम एल टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन। और हम कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं इसको फिफ्टी फाइव में, एम एल टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस वन। और डी एस क्या है? क्षेत्रफल, अल्प क्षेत्रफल, लेकिन है तो क्षेत्रफल ही ना, तो इसकी वीमा क्या होगी? एल स्क्वायर। एक जगह मिला के लिख सकते हो एल और एल स्क्वायर कितना होगा? एल की पावर थ्री। तो टोटल क्या होगा? एम एल की पावर थ्री, टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन। बात समझ पा रहे हो? अब फिफ्टी सिक्स नंबर पे लिखा है प्रेरण प्रतिघात। एक्स एल से इसको प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल एक्स और कैपिटल एल, लेकिन एल होता है सफिक्स में, इंग्लिश में बोलते हैं इसको इंडक्टिव रिएक्टेंस। अब देखो एक्स एल इक्वल टू होता है ओमेगा एल या एल ओमेगा भी कह सकते हो। तो एल तो क्या है? स्वप्रेरकत्व, और जो ओमेगा है वो होता है कोणीय वेग। तो यहाँ पे आपको फॉर्मूला क्या मिला है? स्वप्रेरकत्व मल्टीप्लाई कोणीय वेग। तो स्वप्रेरकत्व आपका ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है, आपको अच्छे से वहाँ पे समझ में आ जाएगा। और मल्टीप्लाई में क्या है? कोणीय वेग, इसकी वीमा तो हमने पढ़ ली है। तो इसका फॉर्मूला कितना हो जाएगा? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू ए की पावर माइनस टू, और कोणीय वेग का क्या होता है? टी की पावर माइनस वन। आप इसको एक जगह मिला के लिख दो, टी की पावर माइनस टू और टी की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। यानी कि टोटल फॉर्मूला क्या होगा? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ए की पावर माइनस टू, ठीक है ना। अब सत्तावनवें नंबर पे है धारितीय प्रतिघात। तो इसको एक्स सी से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं इसको कैपेसिटिव रिएक्टेंस। अब देखो एक्स सी इक्वल टू होता है वन अपॉन ओमेगा सी। इसने ये ओमेगा जो डब्लू जैसा है ना, इसको बोलते हैं हम ओमेगा। तो इसने थोड़ा नीचे को लिखा हुआ है, नीचे नहीं होता, पूरा होता है। जैसे एल ओमेगा है ना, तो ये सी ओमेगा होता है।
तो वन अपॉन वैद्युत धारिता मल्टीप्लाई कोणीय वेग। अब वैद्युत धारिता की विमा हमने शुरुआत में निकाली थी, कौन से नंबर पे निकाली थी हमने? वैद्युत धारिता, ये है हमारी फोर्टी नाइन नंबर पे। क्या थी? एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर फोर और ए स्क्वायर। तो देखो यही है ना, यहाँ पे हमारा फॉर्मूला कौन सा है? फिफ्टी सेवन, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर फोर और ए की पावर टू। मल्टीप्लाई में कोणीय वेग की विमा टी की पावर माइनस वन, ऊपर भेज दो। तो ऊपर भेजने के बाद क्या होगा? एम एल स्क्वायर होगा, टी की पावर माइनस थ्री होगा, क्योंकि फोर माइनस वन थ्री बचेगा ना नीचे प्लस का, तो ऊपर जाके माइनस का हो जाएगा, और ए की पावर नीचे टू प्लस की है तो ऊपर जाके माइनस की टू हो जाएगी। अब देखो फिफ्टी एट नंबर पे लिखा है ज्योति फ्लक्स, लुमिनस फ्लक्स, ये आपका ज़्यादा कहीं काम नहीं आएगा, ठीक है ना। जो ज्योति फ्लक्स है वो क्या होता है? प्रकाश मितीय ऊर्जा उत्सर्जन की दर, दर का मतलब बटे में टी। अब देखो ऊर्जा की दर फाइंड करो, ऊर्जा का फॉर्मूला क्या है? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस टू और बटे में टी, तो टी की पावर ऊपर जाके माइनस वन हो जाएगी और वहाँ पे माइनस टू और है, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री ज्योति फ्लक्स का विमेय सूत्र हो जाएगा। फिफ्टी नाइन नंबर पे लिखा है प्रदीप्ति घनत्व, इसको कैपिटल ई से प्रदर्शित करते हैं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इल्यूमिनेंस, और इसका फॉर्मूला होता है capital E equal to delta F upon delta S. Delta F क्या है? ज्योति फ्लक्स, और डेल्टा एस क्या है? पृष्ठ क्षेत्रफल। तो आप ज्योति फ्लक्स का विमेय सूत्र ऊपर लिख दो, क्या निकाला है अभी हमने? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री, और क्षेत्रफल तो क्या होता है? एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल कर दो, तो क्या बचेगा? एम टी की पावर माइनस थ्री बचेगा, ठीक है ना। कोई ज़्यादा काम नहीं आते आपके, ना इलेवेंथ में काम आते और ना ट्वेल्थ में, ठीक है। तो आप इनको वैसे ध्यान रख लेना। सिक्सटी नंबर पे क्या है? ज्योति तीव्रता, इसको हम कैपिटल I से प्रदर्शित करते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं इसको लुमिनस इंटेंसिटी, और इसको हम आई से प्रदर्शित करते हैं। I equal to होता है delta F upon delta omega. Delta F क्या है यहाँ पे? ज्योति फ्लक्स, और डेल्टा ओमेगा क्या है? घन कोण। कोण की कोई भी विमा नहीं होती, तो एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री किसकी विमा लिखी हमने ऊपर? डेल्टा एफ की, मतलब ज्योति फ्लक्स की, और बटे में तो कोई भी विमा नहीं है, मतलब जो ऊपर है वही बच जाएगी, यानी कि क्या? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री। अब नेक्स्ट हमारा क्या है? ज्योति दक्षता, इसको इंग्लिश में बोलते हैं लुमिनस एफिशिएंसी, और इसका फॉर्मूला होता है स्रोत द्वारा उत्सर्जित ज्योति फ्लक्स अपॉन स्रोत की कुल शक्ति। तो आप फ्लक्स बटे शक्ति भी बोल सकते हो। तो फ्लक्स क्या होता है? एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री, और शक्ति का फॉर्मूला होता है एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस थ्री। तो ऊपर और नीचे दोनों सेम है, कैंसिल कर दो आप, कुछ भी नहीं बचेगा, मतलब ये एक विमाहीन राशि है। बात समझ पा रहे हो बच्चों? तो आज हमने Discuss की है सिक्सटी वन भौतिक राशियाँ और उनके मात्रक और फिर उनके विमेय सूत्र। आप एक काम करना, ठीक इसी तरह से अपनी कॉपी में चार कॉलम बना लेना। पहले कॉलम में क्या लिखना है? क्रम संख्या, बहुत ही छोटा कॉलम बना लोगे, ठीक है, नंबर लिखने हैं बस इसमें। फिर भौतिक राशि, फिर सूत्र और फिर विमेय सूत्र। और आपको ध्यान रखना है आपको इंग्लिश भी स्ट्रॉन्ग करनी है अपनी, तो जितनी भी भौतिक राशियाँ हैं उनके नाम आपको इंग्लिश में पता होने चाहिए, ठीक है ना। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि आप इनको ज़रूर याद कर लेंगे। आज की क्लास थोड़ी बड़ी हो गई है और आप इनको अच्छे से समझ लेना, अपनी कॉपी पे लिख लिख कर इनको समझना, ठीक है ना, आसानी से आपकी समझ में आ जाएंगे। तो ठीक है बच्चों, आज की क्लास में इतना ही करते हैं। अगली क्लास आपको बहुत जल्द मिलेगी, तब तक आप अपनी स्टडी को बेहतर तरीके से करते रहिएगा। आज की क्लास को अटेंड करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.